तो हेलो स्टूडेंट्स, मैं Omprakash Saran, faculty of chemistry at team CLC। तो देखो आज पंच नंबर अपन डिस्कस करेंगे 14। तो 14 नंबर पंच में कौन सा Topic है? Solid state and surface chemistry. काफी कॉन्सेप्चुअल और लर्निंग चैप्टर है। Surface Chemistry में तो पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपको लर्न करनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन है, which of the following statement is not applicable to chemical sorption. तो ये आपको पता होना चाहिए केमिकल जॉर्प्शन क्या होता है। तो देखो केमिकल में क्या होता है, जो एडजॉर्बेंट, ये एडजॉर्बेंट है और ये एडजॉर्बेट है, इन दोनों के बीच में एक स्ट्रॉन्ग केमिकल बॉन्ड होगा, स्ट्रॉन्ग केमिकल बॉन्ड होगा। तो जो रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं, तो इसके बीच में क्या होगा, एडजॉर्बेट और एडजॉर्बेंट के बीच में स्ट्रॉन्ग केमिकल बॉन्ड होगा, तो एक स्लो प्रोसेस होगा ये, ठीक है, क्योंकि रिएक्टेंट के बीच के बॉन्ड ब्रेक होते हैं, फिर रिएक्टेंट के बॉन्ड ब्रेक होने के बाद में प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा, तो it is the slow process. तो आपको तो कौन सा है, अनुपयुक्त कथन सिलेक्ट करना है। It is reverse irreversible process, बिल्कुल ही इरिवर्सिबल प्रोसेस है। एक बार बॉन्ड बन गया तो वापस इस बॉन्ड को आप ब्रेक नहीं कर सकते। अगर ब्रेक करना भी चाहो तो एक स्पेसिफिक टेम्परेचर और प्रेशर की कंडीशन रखनी पड़ेगी, तो इतना आसानी से इसको आप रिवर्स है नहीं कर सकते। तो ये क्या हो गया, इरिवर्सिबल प्रोसेस हो गया, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Third, it is highly specific, ये क्या होगा, हाईली स्पेसिफिक होगा, यानी कि हर एक एडजॉर्बेट, हर एक एडजॉर्बेंट पे आके एडजॉर्ब नहीं हो सकता, एक पर्टिकुलर एडजॉर्बेट एक पर्टिकुलर एडजॉर्बेंट पे आके ही डिपॉजिट हो सकता है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी क्या हो गया, सही। Fourth, it is independent of temperature, बिल्कुल टेम्परेचर की तो इसमें रिक्वायरमेंट होगी, तो कौन सा ऑप्शन रॉन्ग होगा, फोर्थ। तो fourth option is wrong. Next question, तो बच्चों देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, plot the log x upon m against log p is a straight line inclined at an angle of 45 degree when the pressure दे रखा है 0.5 atm, K की वैल्यू दे रखी है आपको 10। तो आपको क्या पूछा है, amount of solute adsorb per gram of adsorbent, तो amount of solute x upon m, इसकी वैल्यू आपसे पूछिए। तो x upon m equal to क्या होगा, के पी की पावर 1 अपॉन एन, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू फ्रेंडलिच पैरामीटर्स, तो दोनों तरफ आप लॉग लोगे तो log 10 base x upon m, ये आपने ले, ले रखा होगा log 10 base k plus 1 upon n log 10 base p। तो देखो इसमें स्लोप क्या होगा, y बराबर c plus m x, एक्स एक्सिस पे क्या है, लॉग टेन बेस पी, तो स्लोप क्या हो जाएगा वन अपॉन एन। और स्लोप आपको क्या दे रखा है, one upon N equal to कितना दे रखा है, टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो वन अपॉन एन की वैल्यू क्या होगी, वन। तो यहाँ पे एक्स अपॉन एम की वैल्यू आपसे पूछी है, तो X upon M equal to K, K की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, टेन, प्रेशर कितना दे रखा है, पॉइंट फाइव, और वन अपॉन एन की वैल्यू क्या दे रखी है, वन, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव ग्राम। तो प्रति ग्राम अधिशोषक पर अधिशोष्य विलेय की मात्रा क्या होगी, फाइव ग्राम होगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, fourth option is correct. Next question, which is correct about physical adsorption. Physical adsorption में कौन सा स्टेटमेंट सही है? देखो फिजिकल एड्सॉर्प्शन के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, प्रेशर और टेम्परेचर की। तो देखो according to Le Chatelier principle, gas solid gas adsorb on solid surface, इसमें डेल्टा एच क्या होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि एनर्जी क्या होती है इसमें रिलीज होती है। तो ये क्या प्रोसेस हो गया, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। This is the exothermic process. ये क्या हो गया, एक्सोथर्मिक प्रोसेस हो गया। तो गैस यहाँ पे क्या है, गैस यहाँ पे एडजॉर्बेट है, सॉलिड यहाँ पे क्या है, एडजॉर्बेंट है। ओके, तो गैस अगर सॉलिड की सरफेस पे एड्जॉर्ब हो रही है उसको क्या बोलते हैं, एड्जॉर्प्शन। और जब सेपरेट हो रही है तो एड्जॉर्प्शन का रिवर्स प्रोसेस क्या होता है, डिजॉर्प्शन। ओके, तो देखो रिएक्शन अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन जाएगी तो एड्जॉर्प्शन ज्यादा होगा, और ये रिएक्शन क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। तो according to Le Chatelier principle exothermic reaction में अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में। आपको रिएक्शन को किस डायरेक्शन में फ्लो करना है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में फ्लो करना है। तो एड्जॉर्प्शन क्या होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए। तो ज्यादा से ज्यादा एड्जॉर्प्शन करोगे तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन में टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा आपको, डिक्रीज करना पड़ेगा। तो लो टेम्परेचर क्या है इसकी, फेवरेबल कंडीशन है। अब प्रेशर की बात करें तो प्रेशर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन उस डायरेक्शन में जाएगी जिधर नंबर ऑफ गैस स्मॉल क्या है, कम है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ गैस स्मॉल क्या होगा, वन, और यहाँ पे नंबर ऑफ गैस स्मॉल क्या होगा, जीरो। तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी तो प्रेशर आपको क्या करना है, इंक्रीज करना पड़ेगा, तभी रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो टेम्परेचर तो क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, और प्रेशर क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। उस केस में ज्यादा से ज्यादा फिजिकल एड्जॉर्प्शन होगा। तो देखो कौन सा ऑप्शन है, लो टेम्परेचर और high pressure, third option is correct. Next question, a catalyst is a substance. Catalyst क्या होता है? जो एक्टिवेशन एनर्जी को क्या करता है? डिक्रीज करता है, और rate of reaction, speed of reaction को क्या करता है? इंक्रीज करता है। उसे आप क्या कहोगे? कैटालिस्ट। खुद में कोई चेंज है नहीं करता है, ना रिएक्शन को ये स्टार्ट करता है। इसके डेल्टा एच में भी कोई चेंज नहीं होगा, नो चेंज। डेल्टा एच यहाँ पे क्या है? हीट ऑफ रिएक्शन है। तो पहला है alter the equilibrium in reaction, reaction में इक्विलिब्रियम को चेंज करता है, बिल्कुल नहीं करता, तो पहला गलत हो गया। Second is always in the same phase as the reactant, ये भी बिल्कुल गलत है। थर्ड है participate in the reaction and provide easier pathway for the same, ये स्टेटमेंट तो यहां तक तो सही है, लेकिन ये क्या है? गलत है। रिएक्शन के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेगा। फोर्थ देखो आप, does not participate in the reaction, बिल्कुल सही है, बट स्पीड यानी रिएक्शन की स्पीड को क्या कर देता है? ये इंक्रीज कर देता है। तो fourth option is correct. Next question देखो बच्चों, काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, होमोजीनियस कैटालिसिस और हेट्रोजीनियस कैटालिसिस। होमोजीनियस कैटालिसिस क्या होता है? जिसमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट और कैटालिस्ट दोनों की क्या हो? सेम फेज हो। होमोजीनियस का मतलब क्या होता है? Same phase of reactant, product and catalyst. तो देखो सेम फेज किसकी है? इसकी लिक्विड है, इसकी सॉलिड है, हेट्रोजीनियस कैटालिस्ट हो गया, डिफरेंट फेज है ना, ये गैस सॉलिड हेट्रोजीनियस, इसमें देखो ये भी गैस में है, ये भी गैस, ये भी गैस और ये भी गैस, तो प्रोडक्ट, रिएक्टेंट और कैटालिस्ट सब सेम फेज में, तो third option is correct. Next question, the coagulation value in millimoles per litre, बिल्कुल सही बात है, किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की आपको दे रखी है कोगुलेशन वैल्यू, इसको कोगुलेट करना, तो ये क्या है? Negative charge sol, this is the negative charge sol, ये क्या है? नेगेटिव चार्ज सोल है। Correct order of coagulating power, तो कोगुलेटिंग पावर क्या होती है? C O A coagulating power proportional one upon coagulating coagulating value. तो देखो आपसे कोगुलेटिंग पावर का ऑर्डर पूछा है इसके अंदर, correct order of coagulating power, तो कोगुलेटिंग वैल्यू जिसकी ज्यादा होगी उसकी कोगुलेटिंग पावर क्या सबसे कम होगी। तो देखो कोगुलेटिंग वैल्यू सबसे ज्यादा किसकी है? इसकी है, तो इसकी कोगुलेटिंग पावर क्या होगी? सबसे कम, तो फर्स्ट की सबसे कम, उसके बाद में किसकी होगी? सेकंड की, और सबसे ज्यादा कोगुलेटिंग पावर क्या होगी? थर्ड की। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? थर्ड, सेकंड और फर्स्ट, थर्ड, सेकंड और first, first fourth option is correct.
Seven, gold number of protective colloids, चारों के गोल्ड नंबर आपको दे रखे हैं। गोल्ड नंबर क्या होता है ये सब आप अच्छे से जानते होंगे। The correct order of their protective power, तो gold number inversely proportional to protective power. तो देखो गोल्ड नंबर सबसे कम किसका है, उसकी प्रोटेक्टिव पावर सबसे ज्यादा होगी। तो गोल्ड नंबर है डी का सबसे कम होगा, तो डी की प्रोटेक्टिंग पावर सबसे ज्यादा होगी। उसके बाद में देखो किसकी वैल्यू कम है, सी की, तो उसके बाद में सी, उसके बाद में क्या होगा बी, और सबसे कम क्या होगा ए। तो ए बी सी डी, तो सबसे ज्यादा डी, उसके बाद में है सॉरी बी आएगा, उसके बाद में बी, उसके बाद में सी, और सबसे कम ए। ए सी बी डी कौन सा ऑप्शन है? Second option is correct. Next question, the stability of lyophilic colloids. Lyophilic colloids क्या होते हैं और लायोफोबिक कोलोइड्स क्या होते हैं, we know that. Lyophilic क्या होते हैं? वाटर लविंग कोलोइड्स होते हैं, और लायोफोबिक वाटर हेटिंग कोलोइड्स। इसमें क्या होता है, जो डिस्पर्स फेज है और डिस्पर्सन मीडियम है उसमें क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स होता है। ये जैसे डिस्पर्स फेज है, इसके चारों तरफ डिस्पर्सन मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम करते हैं, इसलिए इसका प्रिसिपिटेशन नहीं होता है। ये जो डिस्पर्स मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो डिस्पर्स फेज पे क्या करते हैं, एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह बिहेव करते हैं, इसी वजह से इसका पीपीटी नहीं बनता है, ठीक है। और इसी वजह से ये क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। जबकि लायोफोबिक कोलोइड्स हैं वो वाटर हेटिंग है, तो इसमें जो डिस्पर्स फेज है उसके ऊपर जो डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स हैं वो प्रोटेक्टिव लेयर है का फॉर्मेशन नहीं करते, इसलिए इसका क्या हो जाएगा, इजीली रूप से पीपीटी का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो देखो charge on the their particle बिल्कुल गलत है। A layer of dispersion medium on their particles, यानी डिस्पर्स फेज के जो पार्टिकल्स है उस पर डिस्पर्सन मीडियम की क्या होती है, लेयर होती है। तो second option is correct.
नेक्स्ट है fog is, is an example of colloidal system. बिल्कुल कोलोइडल सिस्टम का एग्जाम्पल है फोग। और इसमें क्या होता है, लिक्विड डिस्पर्स इन गैस। आपने फोग जो सर्दी में आता है उसमें क्या होता है, गैस के पार्टिकल, सॉरी जो लिक्विड के पार्टिकल्स हैं वो गैस के अंदर क्या होते हैं, डिस्पर्स होते हैं उन्हें, ठीक है। तो liquid in is disperse in gas, तो first option is correct. Next, the number of moles of lead nitrate needed to coagulate 2 mole of colloidal AgI से आई माइनस, यानी कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, NEET के अंदर आ चुका है। एजीआई कोई कोलोइडल सिस्टम है उसमें लेड नाइट्रेट के कितने मोल चाहिए, तो यहाँ पे लेड आयोडाइड पीबीआई से AgNO3, इसके आपको कितने मोल लेने पड़ेंगे, यहाँ पे 2 मोल लेने पड़ेंगे। तो देखो 2 मोल सिल्वर नाइट्रेट के कोलोइडल सिस्टम को आप क्या कर सकते हो, कोगुलेट करने के लिए इसके आपको कितना मोल चाहिए, 1 मोल अकॉर्डिंग टू स्टोइकियोमेट्री। देखो आप लेड नाइट्रेट के कितने मोल चाहिए आपको, 1 मोल चाहिए। तो 2 मोल को आप कोगुलेट करोगे तो 1 मोल किसका चाहिए आपको, लेड नाइट्रेट का चाहिए। तो second option is correct. Next, in an electrical field the particles of a colloidal system move towards cathode, ठीक है। The coagulation of the same sol is studies using K2SO4, Na3PO4, K4FeCN6 और NaCl। तो कोगुलेटिंग पावर का ऑर्डर पूछा है। तो देखो कैथोड है, कैथोड नेगेटिव है, इसमें 4 इलेक्ट्रोलाइट है। पहला इलेक्ट्रोलाइट क्या है, K2SO4, तो यहाँ सल्फेट पे नेगेटिव आयन आएगा। सेकंड क्या है, Na3PO4, ये PO4 minus three ion आएगा। ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, और थर्ड कौन सा होगा, थर्ड होगा FeCN6 minus का 4, और फोर्थ कौन सा होगा, Cl minus N. तो देखो इसको कौन कोगुलेट सबसे पहले, वैसे तो चारों कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले कौन करेगा, जिसपे नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा होगा उसकी कोगुलेटिंग पावर सबसे ज्यादा होगी अकॉर्डिंग टू हार्डी शुल्जे रूल। तो सबसे ज्यादा कोगुलेटिंग पावर किसकी होगी, इसकी होगी, तो थर्ड की सबसे ज्यादा, उसके बाद में किसकी होगी, उसके बाद में सेकंड की होगी, उसके बाद में फर्स्ट की, और सबसे कम किसकी होगी, फोर्थ की। तो थर्ड, सेकंड, फर्स्ट और fourth, second option is correct.
Point out the false statement. Brownian movement and Tyndall effect is shown by colloidal system. बिल्कुल सही है कि ब्राउनियन मोमेंट और कोलोइडल सिस्टम, टिंडल इफेक्ट दोनों कोलोइडल सिस्टम के क्या है, एग्जांपल है। Gold number is the measure of the protective power of lyophilic colloids, ये भी बिल्कुल सही है, गोल्ड नंबर इसी को रिप्रेजेंट करता है। Third, the colloidal solution of liquid in liquid, liquid in liquid colloidal solution को आप क्या कहोगे, इमल्सन कहोगे। ये क्या बोल रहा है, जेल बोल रहा है, ये गलत है। Fourth, Hardy Sulzer rule related with coagulation, Hardy Sulzer rule coagulate से रिलेटेड है, बिल्कुल सही है। तो third option is incorrect. Next question, the coagulating power of electrolytes having ion, ये तीन आयंस दे रखे फॉर आर्सेनिक सल्फाइड। तो आर्सेनिक सल्फाइड क्या है, A S two S three, ये नेगेटिव चार्ज सोल है, इसको आपको कोगुलेट करना है तो इसमें आप क्या मिलाओगे, पॉजिटिव इलेक्ट्रोलाइट के पॉजिटिव आयन, इलेक्ट्रोलाइट और इसके पॉजिटिव आयन आप क्या करोगे, इसके अंदर मिक्स करोगे, तभी क्या होगा, ये कोगुलेट होगा। तो देखो इसमें सबसे ज्यादा चार्ज किसका है, एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री चार्ज है, तो ये सबसे पहले इसको कोगुलेट करेगा, उसके बाद में बेरियम प्लस टू और सबसे कम क्या होगा, एन ए प्लस वन। तो इसकी कोगुलेटिंग पावर का ऑर्डर क्या होगा, A L plus three, B A plus two और एन ए प्लस वन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, Second option is correct. Thirteen में क्या होगा, second. Next question, which plot is the adsorption isobar for chemical adsorption where X is the amount of gas adsorbed on M mass. तो देखो केमिकल एड्सॉर्प्शन में फेवरेबल कंडीशन क्या होती है, high temperature and high pressure. तो जब इनिशियली रिएक्शन स्टार्ट होगी, initially heat given to the reactant, reactant को आपको हीट गिवन होगी तभी उनके बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा, ब्रेक होगा उसके बाद में भी क्या बनेगा, केमिकल बॉन्ड बनेगा। तो इनिशियली आपको क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर को इंक्रीज करना पड़ेगा। टेम्परेचर जैसे जैसे आप इंक्रीज करोगे तो अमाउंट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो एक्स अपॉन एम, इनिशियली आपको हीट क्या करनी पड़ेगी, गिवन होगी, तो टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो अमाउंट ऑफ एड्सॉर्प्शन बढ़ेगी, और कुछ टाइम बाद में पूरे के पूरे बॉन्ड क्या होंगे, ब्रेक होगी, और उससे भी अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो एड्सॉर्प्शन धीरे धीरे क्या होगा, डिजॉर्प्शन होगा। तो धीरे धीरे क्या होगा, एड्सॉर्प्शन की अमाउंट क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो एक बार तो अमाउंट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा, और उसके बाद में क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है, third option is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, bleeding is stopped by the application of ferric chloride, this is because. Ferric chloride के उपयोग से रक्त स्राव रुक जाता है। फेरिक क्लोराइड है, इसमें कौन सा है, ये पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोलाइट्स है। और ब्लीडिंग क्या है, ये negative charge sol, negative charge sol. तो नेगेटिव चार्ज सोल में आप अगर पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोलाइट मिलाओगे तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, कोगुलेट करेंगे, एक दूसरे को कोगुलेट करेंगे तो धीरे धीरे जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो the blood start flowing in the opposite direction बिल्कुल गलत है। The blood react and a solid is form which seal the blood vessel, ये भी गलत है। The blood is coagulate and the blood vessel is seal, यानी ये क्या हो जाएगा, कोगुलेट हो जाएगा और धीरे धीरे ब्लड का फ्लो है वो रुक जाएगा। तो third option is correct. Next question है, ये आपको गैस गिवन है, हाइड्रोजन है, सी एच थ्री है, सी ओ टू है, एस ओ टू है। On the basis of given data आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़े। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, least amount of a define amount of a charcoal, least absorption किस में होगा, तो देखो जिसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा, वैन डर वाल कांस्टेंट ए की वैल्यू कम होगी, ए की वैल्यू कम कब हो सकती है, जब टीसी कम होगा। टीसी क्या होता है, क्रिटिकल टेम्परेचर, और जिसकी वैल्यू क्या होती है, eight A upon twenty seven R B. तो क्रिटिकल टेम्परेचर प्रोपोर्शनल क्या होता है, ए के। तो जिस गैस के लिए क्रिटिकल टेम्परेचर कम होगा उस गैस के लिए अट्रैक्शन फोर्स कम होगा, अट्रैक्शन फोर्स कम होगा तो अमाउंट ऑफ एड्जॉर्प्शन भी क्या होगा, कम होगा। तो किस गैस का क्रिटिकल टेम्परेचर कम है, हाइड्रोजन गैस का क्रिटिकल टेम्परेचर कम है, तो अमाउंट ऑफ एड्जॉर्प्शन इसका क्या होगा, सबसे लोएस्ट होगा। तो 16 में क्या हो जाएगा, first. 17, adsorption of a gas follow Freundlich adsorption isotherm. X is the mass of the gas adsorbed on mass of the adsorbent. The plot of log x upon m versus log p is in the given graph. X upon m proportional किसके होगा, तो x upon m is equal to क्या होता है, k p की पावर वन अपॉन n। तो प्रोपोर्शनल किसके होगा, x upon m proportional p की पावर वन अपॉन एन की, यानी वन अपॉन एन की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है। तो पीछे के क्वेश्चन में बच्चों आपने देखा था ये वन अपॉन एन क्या होगा, अगर दोनों साइड आप लॉग लोगे तो ये स्लोप के बराबर होगा, तो स्लोप क्या हो जाएगा वन अपॉन एन, और स्लोप यहाँ पे कितना स्लोप है, तो y अपॉन एक्स, वाई की वैल्यू क्या है टू बाई थ्री, तो स्लोप क्या हो जाएगा टू बाई थ्री। तो मैं लिख सकता हूँ प्रोपोर्शनल पी की पावर टू बाई थ्री। जो अमाउंट ऑफ एड्जॉर्प्शन है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, पी की पावर टू बाई थ्री के। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct.
Next question number 18, a aerosol is a kind of colloids in which, यानी एरोसोल है कौन से कोलोइडल का एग्जाम्पल। तो एरोसोल किसका होगा? Solid is disperse in gas. Solid के पार्टिकल्स किसमें होंगे? गैस के अंदर डिस्पर्स होंगे। जैसे धुंध आता है, ठीक है, जैसे स्मोक है, सॉरी स्मोक का एग्जाम्पल है ये, जो स्मोक का एग्जाम्पल है एरोसोल, तो इसमें क्या होता है, स्मोक के अंदर जो डस्ट के पार्टिकल्स किसमें होते हैं? गैस के अंदर। तो डस्ट यहाँ पे क्या है? सॉलिड, और किसमें है? डिस्पर्स गैस में। तो second option is correct. Next question, question number 19, peptization क्या होता है? पेप्टाइजेशन एक प्रोसेस होता है जिसमें किसी भी प्रेसिपिटेट को कोई इलेक्ट्रोलाइट मिला के किसमें कन्वर्ट होना होता है, होना होता है कोलोइडल सिस्टम के अंदर। उस प्रोसेस को आप क्या बोलोगे? पेप्टाइजेशन। तो देखो इसके अंदर कौन सा ऑप्शन सही है? Process of converting a colloidal solution into precipitate, बिल्कुल गलत है ये। प्रेसिपिटेट किसमें कन्वर्ट होगा? कोलोइडल सॉल्यूशन में। Process of a converting precipitate into colloidal solution, तो second option is correct. Next, the solid NaCl is a bad conductor of electricity, यानी जो सॉलिड है, देखो एक तो होता है एक्वस NaCl, इसमें तो चार टाइप के आयन होंगे, जल के भी होंगे और इस इलेक्ट्रोलाइट के भी होंगे। एक होता है मोल्टन NaCl, एक होता है सॉलिड NaCl। तो एक्वस NaCl में तो क्या है, नंबर ऑफ आयन ज्यादा होंगे तो कंडक्टेंस ज्यादा होगी। मोल्टन NaCl में दो ही टाइप के आयन होंगे जिसकी वजह से कंडक्टेंस होगी। सॉलिड के अंदर क्या होगी? No ions, no velocity, so क्या होगा? बैड कंडक्टर होगा। This is the bad conductor. In solid NaCl there is no velocity of ions. The third option is correct. 21, a particular solid is very hard, has a high melting point in solid state. It is a non-conductor and its melt is a conductor of electricity. Classify the solid. यानी कि एक सॉलिड है जो बहुत हार्ड है और उसका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत ज़्यादा होता है, तो आयनिक कंपाउंड्स उनका मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होगा और हार्ड भी होंगे। और in solid state non conductor, अभी आपको सॉलिड NaCl मैंने बताया था जो आयनिक कंपाउंड है जिसका मेल्टिंग हार्ड भी है और मेल्टिंग पॉइंट भी इसका बहुत ज़्यादा है, और ये किसकी तरह बिहेव करेगा? नॉन कंडक्टर की तरह। तो क्लासीफाई द सॉलिड, तो कौन सा होगा? आयनिक सॉलिड। तो 21 में फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। 22 देखो, A stands for the edge length of cubic system, simple cubic, body centred, face centred. तो देखो आपके सिलेबस में तीन ही है, इन तीनों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। सिंपल क्यूबिक में एटम्स कहाँ पे होते हैं, तो कहाँ पे होते हैं इसमें सभी कॉर्नर्स पे। बीसीसी में कहाँ होते हैं, सभी कॉर्नर्स पे होते हैं और बॉडी के सेंटर पे होते हैं। एफसीसी में एटम्स कहाँ होते हैं, सभी कॉर्नर्स पे होते हैं और फेस के सेंटर पे होते हैं। फिर इनकी एज लेंथ और रेडियस के बीच में रिलेशन पता होना चाहिए, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम के बारे में पता होना चाहिए। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको इनके बारे में पता होनी चाहिए। तो देखो सिंपल क्यूबिक की मैं अगर बात करूं, ये सिंपल क्यूबिक है, इसमें एटम्स कहाँ होते हैं, कॉर्नर्स पे होते हैं। इसकी रेडियस are है, इसकी रेडियस भी आर है। एज लेंथ क्या होगी, ए। तो we know that A is equal to क्या हो जाएगा, टू are. तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए बाई टू। ठीक है। सेकंड अगर मैं बात करता हूं किसकी, बीसीसी की, तो बीसीसी में क्या होंगे, जो पार्टिकल्स कॉर्नर्स पे होंगे और बॉडी के सेंटर में। तो यहां पे एक पार्टिकल्स हो गए यहां बीच के अंदर, तो इसकी रेडियस are, इसकी टू are हो जाएगी और इसकी आर, तो टोटल क्या हो जाएगी, फोर are. और ये डिस्टेंस कितनी होती है, इस डिस्टेंस का सबको पता है कितनी होती है, रूट थ्री है। ये सबने कैलकुलेट कर रखी है, तो ये क्या हो जाएगी, रूट थ्री। तो फोर आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, रूट थ्री ए। तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, root three A by four. ये हो जाएगी किसके लिए, ये सिंपल के लिए, ये बीसीसी के लिए। और एफसीसी में क्या होगा, एफसीसी में ऊपर की फेस ले लेते हैं, ये क्या हो गया, कॉर्नर्स हो गया, इधर भी ये कॉर्नर्स हो गया और ये बीच में फेस का सेंटर हो गया। तो ये आर, ये टू are, ये आर, तो टोटल कितनी हो जाएगी, four R equal to, Pythagoras theorem से ये ए है, ये ए है, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, रूट टू ए, और रूट टू ए किसके बराबर हो जाएगी, फोर आर के बराबर। तो आर बराबर क्या हो जाएगा, root two A by four. ये है किसमें, एफसीसी में। अब देखो कौन सा ऑप्शन है, ए बाई टू Root three by four. तो पहला ऑप्शन गलत, दूसरा ऑप्शन गलत, third option is correct. Next question, ये सबने आपने कैलकुलेट कर रखा है क्लास के अंदर। The crystal system of a compound with unit diameter, ये दे रखी है आपको, यानी A is equal to B but B not equal to C, ये दे रखा है आपको। क्वेश्चन में देख सकते हो। अल्फा बीटा क्या दे रखा है, 90 degree but gamma is 120 degree. तो देखो जैसे क्यूब की बात करते हैं तो क्यूब में क्या होती है, तीनों एज लेंथ बराबर होती है। एक यूनिट सेल को छह पैरामीटर से आप रिप्रेजेंट करते हो, जिसमें तीन तो एंगल होते हैं और तीन ही क्या होती है, एज लेंथ होती है। तो देखो क्यूब है, ये मैं क्यूब बना रहा हूं, इस क्यूब के अंदर देखो आप, जस्ट लाइक ये यूनिट सेल है, तो ये इसकी तीनों एंगल है, अल्फा है, बीटा है और गामा है, सॉरी ये बीटा और ये गामा। तो ये तीनों एज लेंथ है वो बराबर होंगे, तो ये ए बराबर बी बराबर सी, और इन तीनों के बीच में एंगल भी क्या होंगे, बराबर। तो अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा, और ये कितने होंगे, 90 डिग्री के बराबर होंगे। तो ऐसे आपको देखना है। तो इसमें तो ये हो गया। हेक्सागोनल में क्या होगा, हेक्सागोनल में आपने हेक्सागोनल देखा होगा, दो लेंथ बराबर होती है लेकिन दोनों लेंथ तीसरे के बराबर नहीं होंगी। तो दोनों लेंथ ए और बी आपस में बराबर होंगी लेकिन वो सी के इक्वल नहीं होंगी। और दो एंगल बराबर होंगे वो 90 डिग्री के होंगे, लेकिन थर्ड कितना होगा, 120 डिग्री के का। तो कौन सा होगा, second option is correct. Limiting radius ratio for coordination number six, coordination number six है उसका लिमिटिंग रेडियस रेशियो। तो आप limiting radius ratio L R, ये अगर 0.155 से 0.225 होता है तो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है इसका 3। ये आपको लर्न करना है, ठीक है। अगला रेडियस रेशियो 0.255 से 0.414, तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, 4। थर्ड है 0.414 से 0.732, इसका है 6, और 0.732 से 0 सॉरी एक के अगर इक्वल होता है इसका कोऑर्डिनेशन नंबर है 8, ठीक है। इसकी ज्योमेट्री क्या होगी, इसकी जो ज्योमेट्री होगी वो क्या होगी, ट्राइगोनल प्लेनर, ट्राइगोनल प्लेनर, इसकी होगी टेट्राहेड्रल, इसकी होगी ऑक्टाहेड्रल और इसकी होगी क्यूबिक। तो अगर ये रेंज दे रखी है तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर थ्री होगा और ट्राइगोनल प्लेनर इसकी क्या होगी, स्टिक ज्योमेट्री होगी। ये अगर रेंज होगी तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होगा, टेट्राहेड्रल होगी। ये अगर रेंज होगी तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होगा, ऑक्टाहेड्रल होगी। अगर ये इसकी रेंज होगी तो ये कोऑर्डिनेशन नंबर एट होगा और क्या होगा, क्यूबिक होगा। अब देखो क्वेश्चन में क्या पूछ रखा है, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, कोऑर्डिनेशन नंबर अगर सिक्स है तो रेडियस क्या हो जाएगी, जीरो पॉइंट फोर वन फोर से zero point seven three two. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Next question, if Z is the number of atom in the unit cell, represent the closest packing, ABC ABC packing आपको दे रखी है, ठीक है। The number of tetrahedral void, तो सिंपल सी बात है, जो टेट्राहेड्रल वॉइड और ऑक्टाहेड्रल वॉइड दो प्रकार के वॉइड प्रेजेंट होते हैं। तो टेट्राहेड्रल वॉइड कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं, वैसे तो आपने अच्छे से पढ़ रखा होगा। टेट्राहेड्रल वॉइड इंफॉर्मेशन के लिए आप याद रखो, सबसे पहले टेट्राहेड्रल वॉइड सिर्फ एफसीसी में पाए जाएंगे। सिंपल क्यूबिक और बीसीसी में क्यों नहीं पाए जाएंगे, क्योंकि उनमें एटम्स कहाँ होते हैं, फेस के सेंटर में नहीं होते हैं। जबकि अगर टेट्राहेड्रल वॉइड बनेगा तो फेस के सेंटर को यूज करेगा। तो टेट्राहेड्रल वॉइड कहाँ पे होंगे, सभी जो बॉडी डायगोनल है उन पे प्रेजेंट होंगे और एक बॉडी डायगोनल पे दो टेट्राहेड्रल वॉइड होंगे। तो टोटल टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होंगे, अगर मैं टोटल टेट्राहेड्रल वॉइड की बात करूं तो एक एफसीसी में कितने होंगे, एट। एक बॉडी डायगोनल पे दो टेट्राहेड्रल वॉइड और एक यूनिट सेल में कितने बॉडी डायगोनल होते हैं, चार, तो चार में कितने हो गए, आठ। नंबर ऑफ एटम कितने होते हैं, एफसीसी की बात करूं तो चार होते हैं, सबको पता है, सभी कॉर्नर्स पे और बॉडी के सॉरी फेस के सेंटर में। तो मैं बोल सकता हूं टेट्राहेड्रल वॉइड है वो टू इंटू क्या होता है, नंबर ऑफ एटम्स के होते हैं, two into number of atom. आपसे क्या पूछा है, टेट्राहेड्रल वॉइड, तो टीवी इक्वल टू क्या होगा, two into number of atoms को किससे रिप्रेजेंट किया है, जेड से रिप्रेजेंट किया है, तो टू जेड। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन is correct. ऐसे ऐसे बेसिक क्वेश्चंस आते हैं तो उनके लिए आपको इन्फॉर्मेशन का ध्यान होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, in a compound atom of Y form CCP lattice and those of element X occupy two by third of tetrahedral void. तो एक्स एटम है वो टू बाई थर्ड है किस पे, टेट्राहेड्रल वॉइड पे। वाई क्या है, सीसीपी, सीसीपी एज ए क्या हो जाएगा, एफसीसी। माना कि सीसीपी में क्या है, ए एटम है, तो टेट्राहेड्रल वॉइड क्या हो जाएंगे, टू ए, क्योंकि दुगुना होता है, अभी अपन ने देखा था, तो two by three into two A. तो देखो फॉर्मूला क्या होगा, तो फॉर्मूला होगा X four by three A Y A, तो ए से क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, तो फॉर्मूला क्या होगा, एक्स फोर वाई थ्री। तो एक्स फोर वाई थ्री कौन सा ऑप्शन दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन, तो फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। हाँ तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 27, आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें। तो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एफसीसी स्ट्रक्चर है, बीसी स्ट्रक्चर से एफसीसी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो रही है 90 डिग्री सेल्सियस पे, आयरन कोई एलिमेंट है। Ratio of density of iron at room temperature to that at 90 degree Celsius, ठीक है। एटॉमिक रेडियस दोनों की क्या है, कांस्टेंट है। तो आपको क्या पूछा है, इन दोनों का रेशियो पूछा है, तो आप रेशियो कैसे निकालोगे, तो we know that density equal to क्या होता है, N into atomic mass upon N A into A cube. ये तो दोनों चीज क्या है, कांस्टेंट है, तो we know that density proportional N upon A cube, ठीक है। तो D B C C upon D F C C is equal to number of atom कितने होंगे, बीसीसी में 2, एफसीसी में क्या होंगे, 4। देखो डेंसिटी के एज लेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो बीसीसी में क्या होगा, four R equal to root three A, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, four R upon root three. F C C में क्या होगा, four R equal to root two A, तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, four R upon root two. ये पुट कर दो, तो यहां पे आप क्या पुट करोगे, बीसीसी की एज लेंथ जो क्या होगी, four R upon root three का क्यूब, और यहां पे क्या पुट करोगे, four R upon root two का क्यूब।
कितनी बार गया, टू टाइम्स, फोर आर से फोर आर कैंसिल आउट, तो देखो कितना होगा, ऊपर क्या आ जाएगा थ्री रूट थ्री और नीचे क्या आएगा two into two root two, तो ये क्या हो जाएगा three root three upon four root two, ये रेशियो हो जाएगा किसमें, डीबीसीसी और डीएफसीसी के अंदर। तो देखो कौन सा ऑप्शन सही होगा, three root three upon four root three, third option is correct. Next question, the number of atom in hundred gram of FCC crystal with density दे रखी है, सेल की एज लेंथ दे रखी है हंड्रेड पिकोमीटर, तो ए कितना है हंड्रेड पिकोमीटर, तो ये हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस का टेन मीटर, सॉरी सेंटीमीटर, तो ये क्या हो जाएगा टेन की पावर माइनस का एट सेंटीमीटर, ये क्या जाएगी एज लेंथ ए हो जाएगी। डेंसिटी कितनी दे रखी है टेन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, यहाँ पे क्या है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, तो डी इक्वल टू क्या होता है एन इंटू एन की जगह आप क्या पुट करोगे, तो डेंसिटी कितनी दे रखी है टेन, एन एफ सी है फोर, एटॉमिक मास आपको कैलकुलेट करना है क्योंकि नंबर ऑफ एटम कैलकुलेट करने हैं तो पहले मोल कैलकुलेट करो आप, क्योंकि क्या पूछा है number of atom. N A की वैल्यू क्या है सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट का क्यूब, तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर ऊपर क्या आएगा टेन, जो टेन टेन से कैंसिल आउट, तो एटॉमिक मास क्या हो जाएगा, इसको सोल्व आउट कर लोगे तो कितना आएगा एटॉमिक मास सिक्स बाई फोर, तो ये कितना हो गया one point five gram पर मोल। तो मोल कितने आएंगे, वेट ऑफ सब्सटेंस कितना hundred gram upon atomic weight कितना है वन पॉइंट फाइव, ये मोल आ गए। नंबर ऑफ एटम्स आप निकाल लो, तो hundred upon one point five into six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, इसको सोल्व आउट कर लो आप, कितनी बार जाएगा इसमें फोर टाइम्स, तो फोर इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फाइव, इतने नंबर ऑफ एटम्स होंगे। तो कौन सा ऑप्शन है, first option is correct. Next question है, ये मेटल एफसीसी लेटिस में एज लेंथ दे रखी है इसकी फोर जीरो फोर पिकोमीटर, डेंसिटी दे रखी है two point seven two gram पर सेंटीमीटर क्यूब, तो ए कितना दे रखा है फोर जीरो फोर, तो क्यों ना इसको अप्रोक्सीमेट कर लें लगभग फोर हंड्रेड पिकोमीटर, तो ये क्या हो जाएगी फोर इंटू टेन की पावर माइनस का ट्वेंटी, टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, ये एज लेंथ आ गई। डेंसिटी कितनी देर की है two point seven two gram पर सेंटीमीटर क्यूब, तो आपसे क्या पूछा है इसके अंदर, मोलर मास पूछा है। तो D is equal to क्या होता है, N into atomic mass upon N A into A cube. Density कितनी दे रही है, 2.72, एन की वैल्यू कितनी है एफसीसी में ना, एन की वैल्यू 4, एटॉमिक मास आपको कैलकुलेट करना है अपॉन एन ए की वैल्यू क्या है 6.6 इंटू टेन की पावर 23, और ए कितना दे रखा है 4 इंटू टेन की पावर माइनस का 8 पिकोमीटर को आपने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया। तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, एटॉमिक मास आ जाएगा, ठीक है। और ये एटॉमिक मास किसके लगभग आया, 28 ग्राम के लमसम आएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, फोर्थ ऑप्शन। तो fourth option is correct. 13 number question, the ionic radii of A plus, ये कैटायन और एनायन की आपको रेडियस दे रखी है, तो लिमिटिंग रेडियस रेशियो से आप क्या कर सकते हो, कोऑर्डिनेशन नंबर का पता कर सकते हो, उसकी ज्योमेट्री के बारे में पता कर सकते हो। तो radius ratio equal to R plus और आर माइनस। आर प्लस कितना दे रखा है, 0.98 इंटू टेन की पावर माइनस का 10, और आर माइनस कितना दे रखा है, 1.81 इंटू टेन की पावर माइनस का 10। ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो 98 अपॉन 181। तो ये लगभग कितनी बार जाएगा, 5 टाइम्स जा सकता है, 5 0 9, तो ये लगभग 0.5 टाइम्स जाएगा। तो ये रेंज है वो किसके बीच में आएगी, 0.5। तो मैंने रेडियस रेशियो की रेंज बताई थी आपको, 0.414 से 0.732 है, तो उसमें कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, 6 होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question, the radius of Na plus और सी एल माइनस आयन। देर के दोनों कैटायन और एनायन की रेडियस एज लेंथ पूछी है। तो एनएसीएल ज्योमेट्री ने, ज्योमेट्री में आपने देखा होगा जो एनायन है वो क्या पे होता है, एफसीसी में, और जो कैटायन है वो होता है ऑक्टाहेड्रल वॉइड पे। ये आर माइनस आर माइनस और ये टू आर प्लस हो जाएगा। तो जो ए है टोटल लेंथ वो किसके बराबर होगी, ए बराबर two R plus plus R minus. तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, two into ninety five plus वन एट्टी वन। इन दोनों को आप ऐड कर लो, तो इसको ऐड करोगे आप तो कितना आएगा, two into six seven two, two seventy six है। और इनको आप अगर मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, फाइव फाइव टू पिकोमीटर। तो ये इसकी क्या हो जाएगी, एज लेंथ हो जाएगी फाइव फाइव टू पिकोमीटर। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। काफी सिंपल क्वेश्चन है। Next question, a solid compound contain X Y Z. तो एक्स एटम कहाँ पे है, कॉर्नर्स पे। तो एक्स एटम है वो कहाँ पे है, कॉर्नर्स पे है। और कॉर्नर्स का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, वन बाई एट एक पार्ट का। कितने एटम्स हैं सभी कॉर्नर्स पे, तो वन एटम हो गया एक्स का। वाई कहाँ पे है, वाई एटम है बॉडी सेंटर पे, ये है बॉडी सेंटर पे, ये हो जाएगा वन इंटू वन कितना हो जाएगा वन। और जेड कहाँ पे है, जेड एटम है आपके centre of face, face centre, ये है फेस सेंटर पे। तो एक फेस का contribution one by two into कितनी फेस है सिक्स, तो कितना हो जाएगा थ्री। तो फॉर्मूला देखो आप क्या होगा, तो फॉर्मूला होगा X one Y one Z three, X Y Z three. तो कौन सा ऑप्शन सही है, X Y Z three, second option is correct. Next question, in caesium chloride structure coordination number of caesium. तो देखो सीजियम क्लोराइड स्ट्रक्चर में क्या होता है, सीजियम क्लोराइड स्ट्रक्चर इसमें क्लोराइड आयन तो कहां पे होता है, ऑल कॉर्नर्स पे, ठीक है। और सीजियम प्लस आयन कहां पे होगा, बॉडी सेंटर पे। ऐसा कोई जरूरी नहीं है, ये रिवर्स भी हो सकते हैं, ऑल कॉर्नर्स और बॉडी के सेंटर पे होता है, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा बॉडी सेंटर पे, यानी ये तो ऑल कॉर्नर्स का मतलब one by eight into eight कितना हो गया वन एटम, और बॉडी सेंटर का भी कितना हो गया वन एटम हो गया, ठीक है। तो caesium chloride per unit cell कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। ओके, अब आपसे पूछा कोऑर्डिनेशन नंबर है, तो बॉडी सेंटर का कोऑर्डिनेशन नंबर, बॉडी सेंटर को एट क्लोराइड आयन चारों तरफ से क्या करते हैं, सराउंडेड करते हैं। तो इसकी स्ट्रक्चर से आप देख सकते हो coordination number, number of nearest touching atom को आप क्या कहोगे, कोऑर्डिनेशन नंबर कहोगे।
ये सीजियम प्लस आयन है, ये क्लोराइड आयन है। तो देखो एक सीजियम प्लस आयन को एट क्लोराइड आयन क्या कर सक-, करते हैं, सराउंडेड करते हैं, one two three four five six seven eight, तो चार ऊपर से और चार नीचे से, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया, एट हो गया। और एक क्लोराइड आयन को एट सीजियम प्लस आयन चारों तरफ से क्या करते हैं, सराउंडेड करते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, सीजियम क्लोराइड स्ट्रक्चर के coordination of caesium equal to that of chloride ion that is eight. तो कौन सा होगा, second option is correct. Next, the correct statement regarding defect in crystalline solid. तो ऑप्शन देखो आप, शॉटकी defect have no effect on the density of crystalline solid. Schottky defect में क्या होता है, नंबर ऑफ कैटायन और एनायन सेम डिजिट में क्या होते हैं, क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं। तो इसमें डेंसिटी क्या होगी, हमेशा डेंसिटी डिक्रीज होती है। Frenkel defect decrease the density, इसमें डेंसिटी क्या रहती है, सेम रहती है, क्योंकि इसमें कोई भी आयन क्रिस्टल से बाहर नहीं जाता है। तो क्या होता है फ्रेंकल डिफेक्ट में, जनरली कैटायन अपनी लोकेशन छोड़ के इंटरस्टिशियल साइट पे जाके क्या हो जाता है, ऑक्यूपाई कर हो जाता है, इसलिए इसको डिसलोकेशन डिफेक्ट भी कहते हैं। तो इसमें डेंसिटी में कोई चेंज नहीं होगा। तो Frenkel defect is a dislocation defect, third option is correct. Next question, question number है thirty five. In AgBr crystal the ionic size, Ag plus ion की साइज Br माइनस आयन से बहुत कम है। The AgBr crystal should have the following characteristics. तो देखो AgBr है वो दोनों टाइप के डिफेक्ट शो करती है, शॉटकी डिफेक्ट और फ्रेंकल डिफेक्ट। काफी इंपॉर्टेंट है ये एग्जांपल और जो दोनों के अंदर आता है। तो fourth option is correct. Next question है thirty six, in the pressure of NaCl, यानी NaCl का आप प्रेशर इंक्रीज करोगे तो सिंपल सी बात है, प्रेशर इंक्रीज करते हो, प्रेशर इंक्रीज करोगे तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्यों होगा कोऑर्डिनेशन नंबर इंक्रीज? क्योंकि नंबर ऑफ एटम्स क्या होंगे, एक दूसरे के नियरेस्ट आएंगे, तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, इंक्रीज होगा। NaCl का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, सिक्स। जो आप प्रेशर इंक्रीज करोगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, सीजियम क्लोराइड में, जिसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, एट रेशियो एट। तो प्रेशर इंक्रीज करोगे तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो आप अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाओगे तो प्रेशर इंक्रीज हो रहा है तो टेम्परेचर डिक्रीज भी कर सकते हो आप। तो कई बार ऐसे भी पूछ लेंगे, अगर टेम्परेचर डिक्रीज करें तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, तो इंक्रीज होगा। और बैकवर्ड डायरेक्शन में जाओगे तो प्रेशर डिक्रीज और टेम्परेचर इंक्रीज, ठीक है। लेकिन आपको तो क्वेश्चन में क्या पूछा है, in the pressure of NaCl structure का इंक्रीज करते हो तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो first option is correct. Next question, In Na2O having anti fluoride structure, तो Na2O क्या है, एंटी फ्लोराइड स्ट्रक्चर है, जिसका फॉर्मूला आपको क्या दे रखा है, Na2O दे रखा है। तो एंटी फ्लोराइड स्ट्रक्चर में क्या होता है, ऑक्साइड आयन है वो एफसीसी में रहता है और जो Na plus ion है वो क्या रहता है, टेट्राहेड्रल वॉइड पे रहता है। सिंपल सी बात, आप फॉर्मूले से भी देख सकते हो। इसका फॉर्मूला ये फॉर्म कब होगा, जब ऑक्साइड आयन एफसीसी में हो और Na plus ion क्या हो, टेट्राहेड्रल वॉइड पे हो। तो देखो पहला option oxide ion as a cubic close packing, यानी एफसीसी की बात कर रहे हैं, arrangement and Na plus ion occupy all the at tetrahedral void. तो इसमें अब फॉर्मूला अगर आप बनाना चाहो तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, Na2O। तो first option is correct. Second आप चेक कर लो, ऑक्साइड आयन एफसीसी में अरेंजमेंट में, लेकिन Na plus ion occupy all the tetrahedral void. अगर सेकंड का अगर आप फॉर्मूला बनाना चाहो तो Na कितने होंगे एफसीसी में, तो चार, और जितने नंबर ऑफ एटम होते हैं उतने ऑक्टाहेड्रल वॉइड होते हैं, और दुगुने क्या होते हैं, टेट्राहेड्रल वॉइड होते हैं। तो Na4O4, तो इसका फॉर्मूला NaO हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, 37 में first option is correct. Next, what type of crystal defect in is indicated in the diagram below. तो देखो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे देखो स्पेस है, Cl minus और Cl minus के बीच में क्या आएगा, Na plus N आएगा, और Na plus N, Na plus N के बीच में सिंपल सी बात है क्या आएगा, Cl minus N आएगा, या Cl minus Cl minus N के बीच में Na plus N आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा, Cl minus N आएगा। अब देखो जितने नंबर ऑफ कैटायन है उतने ही नंबर ऑफ एनायन क्या है, मिसिंग है। तो number of cation and anion missing in same number, same number में अगर ये मिस हो जाए, यानी कि क्रिस्टल से बाहर चले जाए, उस केस में क्या होगा, शॉटकी डिफेक्ट होगा। शॉटकी डिफेक्ट और फ्रंकल डिफेक्ट में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए क्या क्या होता है। तो शॉटकी डिफेक्ट में equal number of cation and anion missing from the crystal is known as Schottky defect, और जिसमें डेंसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो कौन से डिफेक्ट है, शॉटकी डिफेक्ट। इंटरस्टिशियल डिफेक्ट क्या होता है, कोई भी कैटायन है वो अपनी लोकेशन छोड़ के नई लोकेशन पे आ जाता है, उस नई लोकेशन को क्या कहते हैं, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। फ्रैंकल डिफेक्ट में क्या होता है, सिंपल कैटायन अपनी लोकेशन को लेफ्ट करके एक नई लोकेशन को क्या कर लेता है, ऑक्यूपाई कर लेता है, उसे आप क्या कहोगे, फ्रैंकल डिफेक्ट। ठीक है, तो इसमें इस क्रिस्टल में कौन सा डिफेक्ट आएगा, शॉटकी डिफेक्ट। तो second option is correct. Next, एक कंपाउंड है M P X Q C C P arrangement में, तो आप इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला आपसे पूछ रखा है। तो देखो ये जो स्क्वायर है वहां पे तो क्या रखा गया है, एम रख रखा है। तो एम कहाँ कहाँ पे है, ये देखो आप, एम सभी एज के सेंटर में, एज सेंटर पे, और एक है बॉडी सेंटर पे। तो एज सेंटर का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, कॉर्नर्स का वन बाई एट होता है, फेस का वन बाई टू होता है, बॉडी सेंटर का वन होता है, एज सेंटर का क्या होगा, वन बाई फोर कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। ये सबको पता है अच्छे से। तो वन बाई फोर कितनी एज है, वन टू थ्री फोर, चार एज पे रख रखा है, one by four into four plus body centre का सबको पता है कंट्रीब्यूशन कितना होता है, वन। तो फोर से फोर कैंसिल आउट, वन और वन क्या हो गया, टू एटम हो गया। अब एक्स देखो, एक्स किससे रिप्रेजेंट कर रखा है, सर्किल से कर रखा है। सर्किल कहाँ कहाँ पे देखो, सभी कॉर्नर्स पे है और फेस के सेंटर में। तो कॉर्नर्स का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, one by eight into eight, और फेस सेंटर का one by two into six, तो ये कितना हो गया, फोर हो गया। तो फॉर्मूला क्या होगा, देखो आप, फॉर्मूला हो जाएगा एम टू एक्स फोर, यानी कि सिंप्लीफाई अगर इसको करोगे तो एम एक्स टू फॉर्मूला हो जाएगा अकॉर्डिंग टू दिस ज्योमेट्री। तो एम एक्स टू किसमें है, second option is correct. Next question है caesium chloride BCC lattice है जिसमें ए है edge length, which of the following expression is correct. तो सीजियम क्लोराइड के अपन स्ट्रक्चर बनाते हैं। देखो यहाँ पे तो कौन सा, ये जो बॉडी डायगोनल लेंथ है वो सबको पता है कितनी होती है, रूट थ्री ए होती है। यहाँ पे क्लोराइड आयन होगा जिसकी R C L minus N radius होगी, यहाँ भी क्या होगा, क्लोराइड आयन होगा जिसकी radius R C L minus N, और बीच में क्या होगा, सीजियम प्लस आयन होगा। तो ये सीजियम प्लस आयन है जिसकी रेडियस क्या होगी, टू आर सीजियम प्लस। तो अगर बीच की अगर अपन देखें तो ये क्या हो जाएगी, आर प्लस और ये भी आर प्लस. तो ये डिस्टेंस क्या होगी, यहां से यहां तक की डिस्टेंस। तो ये डिस्टेंस को आप क्या कहोगे, R caesium plus plus R C L minus N. तो टोटल कितनी है ये, टोटल है ये यहाँ रूट थ्री ए और इसकी हाफ क्या हो जाएगी, root three A by two. तो ये कितनी हो जाएगी, root three A by two. तो देखो कौन सा ऑप्शन दे रखा है, R caesium plus plus R C L minus three A गलत है। थर्ड ऑप्शन देखो R caesium plus plus R C L minus equal to root three A by two, तो third option is correct. Next forty one, at hundred degree Celsius copper has F C C unit cell which edge length दे रखी एक्स एंगस्ट्रोम, यानी कि ए कितना दे रखा है, एक्स एंगस्ट्रोम दे रखा है। तो एंगस्ट्रोम को आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो तो एक्स इसको इंटू टेन की पावर माइनस का एट सेंटीमीटर ए दे रखा है। एफसीसी दे रखा है तो एफसीसी में एन की वैल्यू कितनी होगी, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम फोर होंगे। तो आपको डेंसिटी पूछ रखी है, तो we know that density equal to क्या होता है, कितनी बार फॉर्मूला लिख चुके हैं, बताओ क्या होगा, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम कितने एफसीसी में, फोर, एटॉमिक मास कितना होता है कॉपर का दे रखा है क्वेश्चन में sixty three point five five, Avogadro संख्या सिक्स इंटू टेन की power twenty three into edge length x into ten की पावर माइनस का एट का क्यूब। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो कितना आएगा देखो, four into sixty three point five five upon six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इंटू एक्स का क्यूब इंटू टेन की पावर माइनस का ट्वेंटी फोर। तो देखो ये इससे कैंसिल आउट हो गया तो ऊपर कितना गया, टेन बच गया। तो देखो डेंसिटी कितनी होगी, तो ऊपर देखो क्या क्या आएगा, forty into sixty three point five five upon नीचे क्या आएगा सिक्स, इसका लगभग कितनी बार जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स। तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये लगभग कितनी जा जाएगा, ये अप्रोक्सीमेटली आप नीचे तो एक्स क्यूब आएगा तो नीचे एक्स क्यूब आ गया, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये लगभग आएगा फोर टू टू के लमसम ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये डेंसिटी आ जाएगी। सिंप्लीफाई आप इजी गो में कर सकते हो, तो fourth option is correct. Next question, a compound of formula A two B three has a H C P lattice, which atom form the HCP lattice and what fraction of tetrahedral void is occupy the other atom. यानी कि ये फॉर्मूला आपको दे रखा है, सिंपल सी बात है, ये फॉर्मूला देखा है तो ए एटम कहाँ पे पुट किया है और बी एटम कहाँ पे पुट किया है, ये अकॉर्डिंग टू आप ऑप्शन चेक कर लो। एच सी पी ए कहाँ पे है, एच सी पी लेटिस, तो ए को मैं मान लेता हूं ए पे एक्स एटम है, ठीक है।
बी कहाँ पे two by three tetrahedral void, तो बी कहाँ है two by three tetrahedral void. तो आपको पता है नंबर ऑफ एटम से टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होते हैं, टू टाइम्स होते हैं, तो बी कितना हो गया two by three into two x, तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा फोर एक्स बाई थ्री। तो इससे फॉर्मूला अगर आप फॉर्म करना चाहो तो क्या होगा फॉर्मूला, ए एक्स और B four x by three, तो एक्स से एक्स कैंसिल आउट, तो क्या हो जाएगा ए थ्री बी फोर। क्या ऐसा फॉर्मूला दे रखा है क्या? नहीं, ए टू बी थ्री आएगा फॉर्मूला। तो सेकंड से देखो आप, एच सी पी लेटिस कहाँ पे है, बी पे, तो बी ये तो है फर्स्ट का, सेकंड का है, बी इज इक्वल टू क्या है, एक्स एटम आप फॉर्म कर लो। ए क्या है यहाँ पे, तो देखो आप ए क्या है one by three tetrahedral void, one by three into tetrahedral void, तो वन बाई थ्री इंटू क्या हो जाएगा टू एक्स, तो इसको लिख सकते हो आप टू एक्स बाई थ्री। तो फॉर्मूला क्या होगा, देखो यहाँ पे फॉर्मूला ए इक्वल टू क्या हो जाएगा टू एक्स बाई थ्री और बी इक्वल टू क्या हो जाएगा एक्स, तो एक्स एक्स से क्या हो जाएगा कैंसिल आउट, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा ए टू बी थ्री। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन, क्योंकि सेकंड ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप ए और बी एटम को अरेंज करोगे तो ये फॉर्मूला आएगा। ए से चेक कर लिया, बी से अपना सही आ गया, तो बाकी आपको कैलकुलेट करने की जरूरत है नहीं है। Next, KCl crystallize in same type of lattice as does NaCl, given that इन दोनों का रेडियस रेशियो आपको दे रखा है केटाइन एनायन का, इसमें भी दे रखा है केटाइन एनायन का। तो देखो R Na plus upon R C L minus है, ये आपको दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव फाइव। इसी प्रकार एक इंफॉर्मेशन और दे रखी है आर के प्लस और आर सी एल माइनस है, ये कितना दे रखा है जीरो पॉइंट सेवन फोर। ओके, ये दो इंफॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है। आपको पूछा क्या है, इनकी साइड, यानी कि आर के सी एल, सॉरी साइड क्या हो जाएगी, R K plus plus R C L minus ion और नीचे R N A plus ion plus R C L minus ion. ये इनकी साइड आपसे पूछी है, इन दोनों का रेशियो क्या होगा। तो आप क्या करोगे, एक से दोनों साइड एक एक ऐड कर दो, तो R N A plus ion R C L minus ion plus one इधर कर दिया और प्लस वन भी इधर कर दो आप। ऐसे ही आर के प्लस और R C L minus ion plus one इधर कर दिया और प्लस वन इधर कर दो, zero point seven four plus one, तो ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट सेवन फोर। तो मल्टीप्लाई कर दो आप, तो नेक्स्ट स्लाइड निकाल देते हैं, R N A plus plus R C L minus N, ये क्या हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा one point five five R C L minus N. ऐसे ही आप इधर देखो R K plus plus R C L minus N से क्या हो जाएगा one point seven four R C L minus N. आपको ये चीज पूछ रखी है, ये चीज आपको कैलकुलेट करनी है, तो आप इस चीज को कैलकुलेट करोगे तो कैसे कैलकुलेट करोगे, इन दोनों में आप क्या करोगे, के सी एल के अंदर आर, यानी कि आपसे पूछा क्या है, A K C L upon A N A C L. A K C L कितना दे रखा है, one point seven four R C L minus N, और ये हो जाएगा one point five five R C L minus N, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये वन पॉइंट वन के लमसम आएगा इन दोनों का एज लेंथ का रेशियो। तो देखो कौन सा ऑप्शन दे रखा है, फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है, तो first option is correct. Next question, which of the following statement is not true about NaCl structure. तो NaCl structure के बारे में आप क्या जानते हैं, तो NaCl structure में क्या होता है, क्लोराइड आयन होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, at FCC। Na plus ion कहाँ पे होता है, ऑल ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो इसमें नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे क्लोराइड आयन में, one by eight into eight plus one by two into six. FCC का मतलब नंबर ऑफ एटम्स कहाँ पे होते हैं, सभी कॉर्नर्स पे और फेस के सेंटर पे। तो ये कितना हो जाएगा वन और ये कितना हो जाएगा थ्री, वन प्लस थ्री कितना हो गया फोर एटम।
ऐसे ऑक्टाहेड्रल वॉइड, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड कहाँ पे होते हैं बताओ, कहाँ पे होते हैं? सभी एज के सेंटर पे और बॉडी सेंटर पे। तो एज का सेंटर का कंट्रीब्यूशन वन बाई फोर, कितने एज होते हैं? ट्वेल्व है, और बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन वन, तो ये भी कितना हो गया? फोर एटम हो गया। ठीक है, तो number of NaCl per unit cell कितना हो जाएगा? फोर, क्योंकि फोर ही Na प्लस आयन है और फोर ही Cl माइनस आयन है, तो फोर NaCl हो जाएगा। और कोऑर्डिनेशन नंबर आपको पता है कि एक क्लोराइड आयन का सिक्स सोडियम प्लस आयन उसको ऑक्यूपाई करके रखते हैं, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा? सिक्स रेशियो सिक्स हो जाएगा। अब देखो क्या क्या पूछ रखा है। Chloride ion as FCC arrangement, बिल्कुल सही बात है, क्लोराइड आयन कहाँ पे होता है? एफसीसी अरेंजमेंट में होता है। Second, Na plus ion has coordination number four, coordination number कितना होगा? सिक्स होगा दोनों का। थर्ड है chloride ion has coordination number six, ये भी बिल्कुल सही है। Each unit cell contain four NaCl molecules, तो कितने NaCl molecules हैं? फोर। तो कौन सा गलत है? Second option is incorrect. Next question, the arrangement of X minus ion around A plus ion in solid AX is given in the figure, not drawn to scale. If the radius of X minus, यानी कि एनायन की रेडियस इतनी दे रखी है तो केटायन की रेडियस क्या होगी, ये आपसे पूछे। तो आप ज्योमेट्री को देख के बताओ आप किस टाइप का वर्ड है ये। तो ये ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ऑक्टाहेड्रल वॉइड में क्या होता है, तीन स्पेयर ऊपर और तीन स्पेयर नीचे, इनके बीच में जो वॉइड्स क्रिएट होता है उसे आप क्या कहोगे, ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो this is the octahedral void. और इसका रेडियस रेशियो की रेंज मैंने बताई थी। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है ऑक्टाहेड्रल वॉइड का, सिक्स, और रेडियस रेशियो है वो क्या होगा, zero point four one four to zero point seven three two. तो ये जो केटायन है वो अगर एग्जैक्टली फिट है तो उस केस में आप रेडियस रेशियो क्या लोगे, जीरो पॉइंट फोर वन फोर। तो इसको आप सिंप्लीफाई करोगे, R plus upon R minus, this is the radius ratio, और एग्जैक्टली फिट हो उसके लिए आप क्या लोगे, जीरो पॉइंट फोर वन फोर। तो आर प्लस कितना आएगा, 250, ये एनायन की रेडियस है 250 इंटू क्या पुट करोगे आप 0.414, तो ये कितना आएगा, जब इन दोनों को लगभग आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आधे से भी कम आएगा, यानी कि 104 पिकोमीटर। तो ऐसे आप कैलकुलेशन करोगे इसकी। तो फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट. ऐसे 45 नंबर क्वेश्चन अपने डिस्कस किए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पंच में अपन लगभग वही क्वेश्चन लेते हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है, पूरा JEE मेन के क्वेश्चन आए हुए हैं, तो उन क्वेश्चन को अपन डिस्कस करते हैं। और ठीक है, तो सभी पंच अपने लगभग क्या हो चुके हैं, कंप्लीट हो चुके हैं, इनको आप अच्छे से रिवाइज करें। Thank you so much.